जय हिंद, वंदे मातरम। xpose times में आपका स्वागत है। मैं हूं monesh srivastava और आज हम बात करेंगे पाणिनि कन्या महाविद्यालय की प्राचार्या श्रीमती nandita shastri जी से। मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है xpose times में। जैसे सारी शिक्षाओं के लिए आपने बताया कि उसका मूल जो है वो वेद में है, तो जो जैसे Science है, मैथ है, तो इसके लिए किन किन वेदों का, जैसे चार वेद हैं तो किन किन वेदों में किस किस सब्जेक्ट का डिफाइन किया गया है, ये बताइएगा।
जी। जी। जी, ऐसे बिल्कुल बांटा तो नहीं जा सकता क्योंकि सभी वेदों में सभी चीज़ों की चर्चा है, लेकिन फिर भी rigved में मुख्य रूप से पदार्थ विद्या, यानी जितने संसार के पदार्थ हैं, अग्नि, वायु, सूर्य, चंद्र, वरुण इत्यादि जितने देव हैं, उन देवों का क्या कर्तव्य है, उनके वो देव इसलिए कहते हैं कि वो दिव्यता से युक्त हैं।
जी। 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 हम्म। हम्म।
हमारी तरह उनके अंदर लेने की, लेने का भाव नहीं होता है, अपितु देने का भाव होता है। वो परमेश्वर के अंग प्रत्यंग कहे गए हैं।
हम्म।
तो rigved में मुख्य रूप से पदार्थ विद्या और yajurveda में कर्म विद्या, कि हम माने उत्पत्ति से लेकर के, मनुष्य की उत्पत्ति से लेकर के, गर्भाधान से लेकर के और मृत्यु पर्यंत अंत्येष्टि संस्कार होता है, उन सारे मंत्रों का वर्णन और जीवन में क्या करना है, कैसा मेरा आचार विचार होना चाहिए, ये सारा वर्णन आपको yajurveda में मिलेगा।
हम्म। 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 वेद में।
और samveda ये उपासना का वेद है।
हम्म।
हम ज्ञान प्राप्त करते हैं, कर्म करते हैं, लेकिन हम ज्ञान प्राप्त और कर्म करके हम सोचे कि हम ही सब कुछ है, नहीं, वो हमसे ऊपर कोई बड़ी सत्ता है, हमको चलाने वाली, ऊर्जा देने वाली वो कोई और परम तत्व है, तो उसका वर्णन हमें samveda में प्राप्त होता है।
जी।
ये उपासना का वेद है, योगियों का वेद है, जिसका समन्वय सबको अपने जीवन में करना चाहिए।
हम्म।
और atharvveda, ये विभिन्न विद्याएं इसके अंदर हैं। इसमें आपको चारों, चारों वर्णों का, चारों आश्रमों का, औषधि का और जितने ज्ञान विज्ञान हैं उन सब का, मैंने विभिन्न विद्याओं का इसमें वर्णन है। और इसीलिए मनु महाराज जी कहते हैं कि वेदान अधीत्य वेद हुआ वेदम वापि यथाक्रमम, कि चारों वेदों को पढ़ करके ही कोई गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करना चाहिए।
अच्छा।
चारों वेद नहीं पढ़ सकता तो कम से कम दो वेद अवश्य पढ़े। और फिर कहते हैं दो वेद भी नहीं पढ़ता कम से कम उसको एक वेद तो अवश्य ही पढ़ना चाहिए।
हम्म। एक पढ़े। हम्म।
उन्होंने कौन सा एक वेद वो नहीं बताया, लेकिन हमसे कोई पूछे तो वो एक वेद है atharva veda.
हम्म।
उस atharva veda में इतनी विविध विद्याएं हैं, इतना शिल्प का वर्णन है जो कि मनुष्य के लिए और एकदम स्पष्ट शब्दों में वर्णन किया गया है।
जी, जी।
तो उसको पढ़ करके हम अपने जीवन को उन्नत बना सकते हैं। और इस प्रकार से ज्ञान, कर्म, उपासना और विज्ञान। ज्ञान ये rigved का विषय है, कर्म yajurveda का विषय है, उपासना samveda का विषय है और विविध ज्ञान विज्ञान ये atharvved का विषय है।
हम्म, हम्म। atharvved का।
ये चारों वेदों के विषय हैं। इनमें yajurveda में पूरा गणित भरा हुआ है और भी वेदों में भरा हुआ है।
अच्छा।
atharvved में पूरा ज्योतिष भरा हुआ है और आयुर्वेद की सारी चिकित्साएं, भैषज्य विद्या भरी हुई है, ब्रह्म विद्या भरी हुई है।
हम्म।
तो काल विद्या, संवत्सर, ये सब कुछ हाँ, सब में।
जी, जी। अच्छा मैम, जैसे आपने वेद के बारे में बताया कि वेद में क्या-क्या चीज़ें हैं, अ, मैं खुद भी जानना चाहता हूँ, अपने दर्शकों के लिए भी रखना चाहता हूँ कि कौन सा वेद है जिसका हिंदी रूपांतरण हम पढ़ें जिसमें हमें एक्चुअल चीज़ें मिल जाएं, जो यथारूप वेद का था।
जी। जी। जी जी। तो आजकल तो अथर्वे अरे सभी वेदों के भाष्य हिंदी में मिलते हैं और उसमें आप पंडित हरिश्चंद्र सिद्धांतालंकार हैं, डॉक्टर विश्वनाथ विद्यालंकार हैं और महर्षि देवदयानंद का भी भाष्य पर पूरा नहीं है, उन्होंने अपने जीवन काल में पूरा नहीं कर पाए।
जी, जी, जी। जी। दयानंद सरस्वती जी का।
हाँ जी, उन्होंने भी शुरुआत ही उन्होंने की कि हिंदी में भाष्य उपलब्ध होना चाहिए, क्योंकि सब कुछ संस्कृत में लोग संस्कृत समझ नहीं सकते हैं।
जी। जी, जी। बिल्कुल। हम्म, हम्म।
तो हमारे जितने भी विद्याएं हैं, व्याकरण हैं, छहों दर्शन हैं, उपनिषद हैं, उन सबका हिंदी अनुवाद का कार्य ये महर्षि देवदयानंद के शिष्यों ने ही आगे गुरुकुल कांगड़ी से निकले हुए जो विद्यार्थी थे, ब्रह्मचारी थे, उन लोगों ने अपने जीवन का ध्येय बनाया कि संपूर्ण निरुक्त का इन्होंने हिंदी अनुवाद किया, संपूर्ण उपनिषदों का हिंदी में अनुवाद किया, व्याकरण का हिंदी में अनुवाद किया।
जी।
हमारी आचार्य जी ने जो चार हजार अष्टाध्यायी के सूत्र हैं और प्रथमावृत्ति का पूरा हिंदी में उन्होंने भाष्य उपलब्ध कराए लोगों को, जो कि हर व्यक्ति चाहता है।
हम्म, हम्म।
तो ये सारा कार्य दयानंद के शिष्य प्रशिष्यों ने गुरुकुलों के माध्यम से, गुरुकुल कांगड़ी के माध्यम से ये कार्य समाज में हुए हैं।
जी।
और सर्च करना हो तो गुरुकुलों के माध्यम से ही किया जा सकता है, वो भी गुरुकुल कांगड़ी।
बिल्कुल, बिल्कुल। इस एपिसोड में बस इतना ही। के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।